Hello and welcome to Quant Study, this is Sheikh ARSHIE. आज हम current affairs of J and K का पार्ट सेकंड कवर करेंगे। जो लास्ट वीडियो में हमने पार्ट वन देखा था that was from January to June 2020। आज हम जुलाई से दिसंबर तक कवर करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, एंड तक देखिएगा। एंड अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो पहला पार्ट भी देखिएगा, क्योंकि उसमें करंट अफेयर्स कवर हुए हैं फ्रॉम जैन टू जून, तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं आज का video. Rajnath Singh e inaugurated rupees 43 crore six strategic bridges in J&K built by Border Road Organisation. So on 9th July 2020 में डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने छः ब्रिज इनॉग्रेट किए in the border areas close to the international border line of Jammu and Kashmir through video conferencing. Okay, तो ये जो रोड्स है छः, सॉरी छः ब्रिजेस है जो बिल्ड किए गए थे by the project Sampark of board Border Road Organisation. जो टोटल इनका आउटले है that is rupees forty three crore. तो कौन से छः ब्रिज थे? It was Tarna one bridge that is one sixty metre, Tarna second bridge that is three hundred metre, Palwan bridge that is ninety one metre, Ghodawala bridge that is one fifty one metre, Pahadiwala bridge that is sixty one metre and Panyali bridge that is thirty one metre. तो ये छः ब्रिज इनॉग्रेट किए थे राजनाथ सिंह ने। सो, इनमें से जो दो ब्रिज है that is Tarna Nala bridge, वो तरना नाला कठुआ डिस्ट्रिक्ट में है, जबकि बाकी चार जो है, बाकी ये चार जो है ये अखनूर में है। ये दो जो है ये कठुआ में है, बाकी चार जो है ये अखनूर में है। Okay, so the next is Anji Khad bridge, India's first cable stayed rail bridge by Indian Railways to connect Katra and Reasi in J and K. So India का पहला केबल स्टेड ब्रिज जिसका नाम रखा गया अंजी खाद ब्रिज, ये इसकी अनाउंसमेंट हुई हो गई बाय विद प्रकाश गोयल। उन्होंने अनाउंस किया कि इंडिया का पहला केबल स्टेड ब्रिज जिसका नाम है अंजी खाद ब्रिज, ये डेवलप करेंगे कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन ये वही ऑर्गेनाइजेशन है जो लास्ट वीडियो में हमने देखा था। उन्होंने चिनाब ब्रिज उसको भी यही डेवलप कर रहे हैं। Chenab bridge that is going to be the world's highest bridge. जब वो कंप्लीट हो जाएगा तो वो दुनिया का सबसे ऊंचा ब्रिज माना जाएगा और वही इंडिया का पहला केबल स्टेड रेल ब्रिज भी डेवलप कर रहे हैं। सो, ये जो है ये कनेक्ट करेगा, ये जो ब्रिज है ये कनेक्ट करेगा कटरा को रियासी में, जम्मू एंड कश्मीर में। ओके, सो आगे चलते हैं। Ladakh LG R K Mathur e launch mission organic development initiatives and green house project. तो लद्दाख के जो एलजी है आर के राधाकृष्ण माथुर, उन्होंने ई लॉन्च किया मिशन ऑर्गेनिक डेवलपमेंट 4 जुलाई 2020 को।
Jitendra Singh laid foundation stone virtually and e-inaugurated various construction works under PMGSY in J&K on 31st July 2020. तो जितेंद्र सिंह ने फाउंडेशन ले किया और बहुत सारे कंस्ट्रक्शन वर्क्स को ई इनाग्रेट भी किया under PMG that is Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana. Okay आपको यहाँ पे थर्टी फ़र्स्ट जुलाई को ये हुआ था तो थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ते स्कीम के बारे में। ये लॉन्च हुई थी ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर टू थाउज़ेंड में by Atal Bihari Vajpayee. Okay objective क्या था? ऑब्जेक्टिव था कि यहाँ पे जितने भी अनकनेक्टेड हैबिटेशंस हैं, उनको कनेक्शन प्रोवाइड करना। ओके उनको जो यहाँ दूर दराज इलाके हैं जितने भी इंडिया में दूर दराज पिछड़े हुए इलाके हैं, उनको वापस कनेक्ट करना। ओके शहरों से उनको कनेक्ट करना। इम्प्लीमेंटेशन इसकी कौन करता है? That is minister of ministry of rural development and state governments. जो पहला फ़ेज़ था, उसमें ये लॉन्च हुई दिसंबर 2000 में। सेकेंड फ़ेज़ में ये मई 2013 में अप्रूव हुई। और third phase it was approved by the cabinet July during July 2019। Under this phase, it is proposed to consolidate uh, 1,25,000 kilometer road length in the states. The duration of the scheme is 2019 to 20 to 2024 to 25. Duration जो इसकी है वो है 2019-20 से लेकर 2024-25 तक। ओके, आगे चलते हैं। JK government launch e auction portal for Kashmiri saffron. तो ट्वेंटी एट्थ अगस्त को 2020 को जो government of Jammu and Kashmir है उन्होंने लॉन्च किया था ई ऑक्शन पोर्टल, जिसका नाम था, जिसकी जो वेबसाइट थी that was W W W dot saffron e auction India dot com. ये क्रिएट किया गया था डिपार्टमेंट ने। आ, क्यों किया गया था? फॉर प्रमोशन। ओके, जो सैफरॉन की जो ट्रेड है उसको प्रमोट करने के लिए, कश्मीरी सैफरॉन। ओके, आगे चलते हैं। Manoj Sinha appointed as LG of J and K succeeds Girish Chandra Murmu. तो जो हमारे पहले एलजी रहे दैट इज़ गिरीश चंद्र मुर्मू, उनको रिप्लेस किया मनोज सिन्हा ने और उनको अपॉइंट किया as second LG of Jammu and Kashmir. President Ramnath Kovind ने जो मनोज सिन्हा है, मनोज सिन्हा जो है ये फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर रह चुके हैं और सीनियर लीडर है भारतीय जनता पार्टी के फ्रॉम उत्तर प्रदेश। ओके, तो इन्हें यहाँ पे किया। और आपको यहाँ पे याद रखना है जो पहले गवर्नर थे जीसी मुर्मू, उन्होंने रिज़ाइन किया था फिफ्थ अगस्त 2020 को और उसके बाद उनको लाया गया मनोज सिन्हा को लाया गया। सो द सेकेंड इज, अब जो गिरीश चंद्र मुर्मू जी थे उनको अपॉइंट किया गया एज फोर्टीन्थ सी ए जी, जहाँ पे उन्होंने रिप्लेस किया राजीव महर्षि को। तो सी ए जी क्या होता है? सी ए जी होता है controller and auditor general of India. उनको फोर्टीन्थ सी ए जी बनाया गया, जहाँ पे उन्होंने रिप्लेस किया राजीव महर्षि को। ओके, आगे चलते हैं। World's lightest attack helicopter Hindustan Aeronautic Limited two L C H deployed for operations at Ladakh. तो ट्वेल्थ अगस्त 2020 को जो दो L C H, L C H जो है वो दुनिया के सबसे लाइटेस्ट अटैक हेलीकॉप्टर्स है, उनको डिप्लॉय किया गया लेह लद्दाख में। ये जब इंडिया चाइना बॉर्डर पे टेंशन चल रहे थे उस time पर दो एल सी एच जो है that is light compact helicopters, इनको अप्लाई किया गया वहाँ पे ताकि वो सपोर्ट करे इंडियन एयरफोर्स को। ओके, तो एल सी एच के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। एल सी एच जो है it is a twin engine, that is it has two engines and it is the lightest attack helicopter in the world. It was developed by H A L, that is Hindustan Aeronautics Limited, to meet the specific and unique requirements of Indian armed force under the Atmanirbhar Bharat के तहत ही बनाया गया था। बनाया किसने था? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने। ओके, तो मूविंग टू सितंबर, तो पहला है यहाँ पे Ladakh and Lakshadweep included in one ration one nation one ration card scheme, 26 states UTs connected with the scheme. तो सितंबर में 2020 में जो Union Minister of Consumer Affair Food and Public Distribution that is Ram Vilas Paswan, उन्होंने लद्दाख एंड लक्षद्वीप को इंक्लूड किया in the scheme called one nation one ration card. इस स्कीम के तहत आ, आप जहाँ भी होंगे, मतलब आप इंडिया में जहाँ भी होंगे आपको वहाँ से राशन मिलेगा। आपको ऐसा नहीं है जो पहले क्या होता था कि राशन कार्ड जो होता था वो आपकी स्टेट में काम करता था, और अगर आप दूसरी स्टेट में जाते तो आप अपने उस वाले राशन कार्ड से वहाँ पे राशन नहीं खरीद सकते थे। So under the scheme one nation one ration card, आप एक राशन एक नेशन में एक ही राशन कार्ड यूज़ करोगे। ओके, तो इस स्कीम में लद्दाख एंड लक्षद्वीप को भी इंक्लूड किया गया। J and K L G launch Sparrow online performance appraisal system for J K A S officers. तो फोर्थ सितंबर 2020 को जो यहाँ के एल जी थे मनोज सिन्हा, उन्होंने एक ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया for J K S officers. It was named as Sparrow. को याद रखना, it was named as Sparrow और फुल फॉर्म याद रखनी है, that is smart performance appraisal report recording online window. Okay, सो यहाँ पे थोड़ा सा JAMMU एंड KASHMIR के बारे में देखते हैं। यहाँ कौन कौन सी फेस्टिवल मनाई जाती है। यहाँ जो फेस्टिवल्स मनाई जाती है that is Lohri, Baisakhi, Bahu Mela, Chaitri Chaudesh, Puran Mela, Puran Mandal Mela and Jiri Mela. और अगर एयरपोर्ट्स की बात करें तो एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है यहाँ पे, वो है Sheikhul Alam international airport Srinagar. Okay, तो आगे चलते हैं। Jammu and Kashmir governor announces universal health insurance scheme for all residents of UT. Twelfth September को 2020 जो यहाँ के एलजी है मनोज सिन्हा, उन्होंने अनाउंस किया यूनिवर्सल हेल्थ Insurance स्कीम और इसके बिल्कुल वही बेनिफिट्स है जो आयुष्मान भारत के बेनिफिट्स है जो हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था। ओके, सो आगे चलते हैं। J and K horticulture department launch backyard horticulture programme in Jammu district. तो JAMMU डिस्ट्रिक्ट में जो हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट है जे एंड के का, उसने एक प्रोग्राम लॉन्च किया जिसका नाम रखा बैकयार्ड हॉर्टिकल्चर। जो इसकी एम थी it was to promote organic food production. Okay, क्यों किया? To promote organic food production. आगे चलते हैं। Ministry of Home Affairs amended J and K Panchayati Raj Act eighty nine, nineteen eighty nine, D D Cs will be created. तो सेवनटीन अक्टूबर 2020 को आपको डेट याद रखना है। जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उन्होंने JAMMU एंड KASHMIR पंचायती राज एक्ट को अमेंड किया। ओके, क्या किया उन्होंने? उन्होंने सेक्शन टेन से एक प्रोविज़न हटा दिया जिसमें जो पेमेंट मिलती है पंच और सरपंच को उसका मेंशन था, उन्होंने वो वहाँ से हटा दिया। बट इसमें आपको ये याद रखना है, देखो अभी जो सरपंच और पंच है वो three thousand and thousand rupees लेते हैं रेस्पेक्टली, बट ये हटाने के बाद उनकी पेमेंट्स कट नहीं हुई। बस इतना हुआ कि अब अगर फ्यूचर में कभी गवर्नर को उनकी जो पेमेंट है वो इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करनी होगी तो उसके लिए उनको कॉन्स्टिट्यूशन अब अमेंड नहीं करना है। ओके, क्योंकि पहले जब ये मेंशन था कॉन्स्टिट्यूशन में तो जब भी उनको इंक्रीज़ करनी होती या डिक्रीज़ करनी होती तो उनको हर बार कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड करना पड़ता था। तो इन्होंने ये सेक्शन सेक्शन टेन से हटा दिया, ये प्रोविज़न सॉरी सेक्शन टेन से हटा दिया। तो अब जब भी इनको इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करनी होगी तो उनको कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड करने की ज़रूरत नहीं है, ये कर सकते हैं। So it was removed for administration flexibility. Okay, तो आगे चलते हैं। NITIN Gadkari launched blasting process for one of the Asia's longest bi-directional load tunnel, Zojila Tunnel in J&K on 15th October 2020. So जो NITIN गडकरी है उन्होंने लॉन्च किया blasting process for the Zojila tunnel.
On fifteen October 2020। 15 अक्टूबर को उन्होंने ये ब्लास्टिंग प्रोसेस लॉन्च किया। और जो जोजिला टनल है it is going to be the Asia's longest bi directional road tunnel. इसकी जो लेंथ होगी वो होगी 14.15 किलोमीटर और ऑल्टीट्यूड 3000 मीटर होगा। Okay, and it is going to provide all weather connectivity. ये पॉइंट भी याद रखना, all weather that means both summer and winter connectivity between किस किस के ये बीच में किसको कनेक्ट करी है, श्रीनगर को ये लेह से कनेक्ट करेगी और नेशनल हाईवे एन एच वन। ओके, आगे चलते हैं। Lonar lake in Maharashtra and Sur Sarovar in Uttar Pradesh added to Ramsar sites. तो 15 नवंबर 2020 Prakash Javadekar, that is union minister for environment forest and climate change, उन्होंने अनाउंस किया कि सुर सरोवर जो यूपी में है, जिसको हम कीथम लेक भी कहते हैं, ओके, वो जो आगरा यूपी में है, उत्तर प्रदेश में है, और जो Lonar lake that is the only crater lake of country that is formed due to crater. Lonar lake जो only crater lake of the country है, और आ, सुर सरोवर जिसको कीथम लेक भी कहते हैं, उनको ऐड किया गया to the Ramsar sites. Okay, आगे चलते हैं। तो यहाँ पे कुछ JAMMU एंड KASHMIR के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर से वो एयरपोर्ट हमें पता है, इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इसको बडगाम एयर एयरबेस भी कहा जाता है, that is Sheikhul Alam international airport. और अगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ की बात करें तो यहाँ पे अच्छबल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, रामनगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, हीरपोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नंदिनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ओवेरा आरू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो आपको पता होनी चाहिए कि हमारी यूटी में कौन कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है। आगे चलते हैं। UT of Ladakh gets the largest solar project power as the highest altitude at Leh IAF station. Okay, next, Narendra Modi chaired 33 Pragati interaction 25th November 2019 को प्राइम मिनिस्टर पीएम नरेंद्र मोदी ने 33rd Pragati, what is Pragati? It is proactive governance and timely implementation meeting एक चेयर की। इसमें क्या होता है कि जितने भी मतलब कुछ प्रोग्राम्स या ग्रीवियंसेस उनको रिव्यू किया जाता है, प्राइम मिनिस्टर खुद उनको रिव्यू करता है। तो इस बार जो है टेन स्टेट्स जो प्रोजेक्ट्स रिव्यू हुए थे, पहले देखते हैं किन किन के हुए थे। It was ministry of railways, ministry of road transport and highways, department for promotion of industry international trade and ministry of power, इनके प्रोजेक्ट्स रिव्यू हुए थे। और ये जो प्रोजेक्ट्स थे ये रिलेस ये सॉरी रिलेट थे टेन स्टेट्स से, यानी प्रोजेक्ट्स टेन स्टेट्स के रिले ये रिव्यू हुए थे। वो टेन स्टेट्स कौन कौन सी थी? Odisha, Maharashtra, Karnataka, Uttar Pradesh, Jammu and Kashmir, Gujarat, Haryana, Madhya Pradesh, Rajasthan and Dadra and Nagar Haveli. Okay, आगे चलते हैं। Kerala, Goa, Chandigarh emerge as best governed states and union territory public affairs index 2020। तो एक रिपोर्ट पब्लिश हुई थी ऑफ पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2020, जिसमें केरला को मिला as the best governor states in terms of large states category. Large state category में केरला जो थी that was emerged as best governor state. Goa जो थी in terms of small states में उसको मिला बेस्ट गवर्नर, एंड चंडीगढ़ को in terms of UT union territory में बेस्ट गवर्नर यूनियन टेरिटरी मिला गया in the fifth edition of public affairs index 2020। और ये डेट भी याद रखना है, थर्टी अक्टूबर को ये रिलीज़ हुआ था। ओके, रिपोर्ट रिलीज़ हुई थी थर्टीथ अक्टूबर को, जिसमें लार्ज स्केल कैटेगरी में Kerala was the best, small states में Goa was the best and UTs में Chandigarh emerged as the best governed union territory. Okay, आगे चलते हैं। 30 Indian states will face water risk by 2050, Jaipur tops WWF report. तो एक रिपोर्ट लॉन्च हुई थी WWF से। What is WWF? WWF is World Wildlife Fund. उन्होंने एक रिपोर्ट लॉन्च की थी जिसमें उन्होंने हंड्रेड स्टेट्स मेंशन की जिनको वाटर शॉर्टेज फेस होगी बाय 2050। उनमें 30 states were from India and उनमें भी Jaipur was at the top. तो आपको याद रखना है जो हंड्रेड स्टेट्स उन्होंने लिस्ट की जिन जिनका by 2050 they will face water shortage, उनमें 30 स्टेट्स वर फ्रॉम इंडिया जिनमें Jaipur was at the top. तो जयपुर लिस्ट में फोर्टी फिफ्थ पर था एंड सेकेंड नंबर पर इंडिया की स्टेट इंदौर थी and it was at seventy fifth. Okay, तो आगे चलते हैं। Harshvardhan inaugurates India's highest meteorological centre and Leh Ladakh. So twenty ninth December 2019 जो Union Minister of Earth Science Doctor Harshvardhan virtually inaugurated India's highest meteorological centre at Leh Ladakh. Okay, तो इसमें याद आपको रखना ये जो है ये इंडिया का सेकेंड एम ई टी सेंटर है जो कि लोकेटेड है हिमालयाज़ में। पहला वाला जो है that is located at Itanagar in Arunachal Pradesh. So next is Ladakh New Year that is called as Losar, celebrated on fifteenth December 2020. Fifteenth December को लद्दाख में न्यू ईयर उनका एक फेस्टिवल होता है जिसको वो लोसर कहते हैं। ये सेलिब्रेट करते हैं to mark the beginning of the new year. तो उन्होंने वो मनाया ऑन फिफ्टींथ दिसंबर। इसमें दे उनका एक रिलीजियस फ्लैग होता है जिसको तारचन कहते हैं। Okay, religious and traditional flag Tarchin, they host it to mark the beginning of the new year. तो इस साल भी ये मनाया गया on fifteenth December. So India adds Ladakh Tso Kar Lake Complex to list of Ramsar sites, becomes India's 42nd and Ladakh's second Ramsar site. Now this is very important here. So 24th December को डेट भी आप याद रखोगे, ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर को लद्दाख की जो सोकर लेक है उसको ऐड किया गया टू रामसर साइट्स, और इसके साथ ही ये रामसर की फोर्टी सेकेंड साइट बन गई एंड लद्दाख की सेकेंड रामसर साइट बन गई। Okay, तो किसने अनाउंस किया था? It was announced by the Prakash Javadekar, that is the union minister for environment, forest and climate change. उन्होंने सोकर वेटलैंड को, it is located in Changthang region Ladakh. Okay, इसको लिस्ट में ऐड किया गया टू रामसर साइट्स। ओके, तो इसमें थोड़ा सा हम देखते हैं सोकर के बारे में। सोकर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, इसमें दो प्रिंसिपल वाटर बॉडीज़ है। एक तो स्टार सपुक, ओके, जो ये सोकर है इसमें दो प्रिंसिपल वाटर बॉडीज़ है। पहली वाली स्टार सपुक, ये एक फ्रेश वाटर लेक है, and second is Tso Kar, that is hyper saline lake. It is situated at forty five thousand, forty five hundred sorry metres above sea level. और यहाँ पे आपको ये भी याद रखना है कि India has the highest number Ramsar site in South Asia. 42 sites India में है, that is the highest number in South Asia. So another important thing here is Amar College receive, Amar Singh College receives award of merit in the 2020 UNESCO Asia, Asia Pacific Awards for Cultural Heritage Conservation. 16th December 2020 को अमर सिंह कॉलेज को मिला award of merit in the 2020 UNESCO, that is United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. So this is the first international award जो दिया गया है for cultural heritage in Kashmir, और ये अवार्ड मिला अमर सिंह कॉलेज को सिक्सटीन्थ दिसंबर 2020 को। Okay, this is also important. हो सकता है इससे क्वेश्चन आए कि, अ, यहाँ का जो अवार्ड ऑफ मेरिट है in the 2020 UNESCO Asia Pacific awards, वो किसको मिला, किस कॉलेज को मिला और किस लिए मिला। ये मिला था अमर सिंह कॉलेज को सिक्सटीन्थ दिसंबर, किस लिए मिला? फॉर कल्चरल हेरिटेज कंजर्वेशन। आगे चलते हैं। First Dronacharya awardee from J and K Kuldeep Handu appointed as Fit India Movement ambassador. जो पहला Dronacharya award, Dronacharya awardee that is Jammu and Kashmir के जो कुलदीप हांडू है, ये पहले ऐसे पर्सन है यूटी से, हमारी यूटी से, जिनको द्रोणाचार्य अवार्ड मिला है और उनको अपॉइंट किया गया मूवमेंट, उनको अपॉइंट किया गया as ambassador of Fit India Movement. Okay, so अगर इनके बारे में बात करें, ये बॉर्न हुए हैं श्रीनगर में एंड इन्होंने अभी तक 11 गोल्ड मेडल जीते हैं in national and 6 international stage. Wushu athlete है ये और ये टीम इंडिया के वुशु कोच भी है। ओके, आगे चलते हैं। Justice Rajesh Bindal appointed as Chief Justice of Common High Court of for the UT of J&K and Ladakh, succeeded Justice Geeta Mittal. तो एट्थ दिसंबर 2020 को रामनाथ कोविंद जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, उन्होंने जस्टिस राजेश बिंदल को अपॉइंट किया as chief justice of common court of UT of J and K and Ladakh. जो J and K and Ladakh का जो कॉमन कोर्ट है उसका चीफ जस्टिस बनाया गया जस्टिस राजेश बिंदल को एट्थ दिसंबर को।
और उन्होंने सक्सीड किया जस्टिस गीता मित्तल को। जो जस्टिस गीता मित्तल थी, आपको ये भी याद रखना है, ये पहली फीमेल जस्टिस और इस कोर्ट की थी, जो कॉमन कोर्ट है जे एंड के एंड लद्दाख का। She was the first female justice of this court, justice Geeta Mittal. तो एट्थ दिसंबर को इन्हों को इनको सक्सीड किया, जिन्होंने चार्ज लिया था नाइन्थ दिसंबर, ओके, और सक्सीड किया बाय जस्टिस राजेश बिंदल। तो आपको ये भी याद रखना है, मे बी इस पर क्वेश्चन आए कि chief justice of common high court of UT of Ladakh and J and K किसको लिया गया या कब लिया गया। एट्थ दिसंबर को उन्होंने अनाउंस किया, अपॉइंट किया और उन्होंने चार्ज लिया from ninth December. It was justice Rajesh Bindal और उन्होंने सक्सीड किया जस्टिस गीता मित्तल को। यहाँ पे आपको ये भी याद रखना है कि जो जस्टिस गीता मित्तल थी, she was the first female justice of this court, okay. So अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे देखते हैं। 2019 में JAMMU एंड KASHMIR एंड लद्दाख दो अलग अलग यूनियन टेरिटरीज बन गए under the JAMMU and KASHMIR reorganisation act 2019, okay. और वहाँ पे ये मेंशन किया गया था कि इनका एक कॉमन हाई कोर्ट होगा, ओके। और, और एक पॉइंट है, जो लेट लीला सेठ थी, she is the first women chief justice of high court of India, okay. And Geeta Mittal was the first chief justice of high court of JAMMU and KASHMIR and Ladakh. And, uh, Leela Seth is the first woman chief justice of high court in India. And Sindhu Sharma first woman जज। तो JAMMU एंड KASHMIR हाई कोर्ट की जो पहली वुमेन जज है दैट इज़ सिंधु शर्मा। ये भी आपको याद रखना है, सिंधु शर्मा जो है वो JAMMU एंड KASHMIR की पहली वुमेन जज है हाई कोर्ट की। एंड गीता मित्तल जो है she is the first chief justice, okay. वो चीफ जस्टिस, पहली फीमेल चीफ जस्टिस है इस कोर्ट की। So thank you very much. This was all. I wish you all the best for your exams. Bye and good luck.